नमस्कार। जनवरी 2024 के एक खबर के अनुसार DMF यानी डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड्स के इस्तेमाल में छत्तीसगढ़ देश में सबसे आगे है। दूसरे नंबर पर उड़ीसा है। आइए जानते हैं इस खबर के बारे में। डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड्स यानी DMF के इस्तेमाल में छत्तीसगढ़ देश में सबसे आगे है। पिछले आठ साल यानी 2015 से 2023 में यहाँ 9,334 करोड़ रुपए खर्च किए गए। यह कुल संग्रहित राशि का 77 फीसदी यानी 77 परसेंट है। राज्य में इस फंड के तहत लगभग बारह हज़ार तिरपन करोड़ रुपए का कलेक्शन किया गया। दूसरे नंबर पर ओडिशा है। यहाँ कुल संग्रहित राशि का करीब 59 परसेंट यानी उनसठ फीसदी इस्तेमाल हुआ। बता दें कि इस फंड के तहत माइनिंग क्षेत्र में पानी, पर्यावरण, स्किल, स्वास्थ्य, शिक्षा, कृषि, महिला व बच्चों के विकास से जुड़े कार्य किए जाते हैं। संसद में पूछे गए एक सवाल के जवाब में यह जानकारी दी गई। DMF के तहत ओडिशा में चौदह हज़ार पाँच सौ सात दशमलव पाँच करोड़ खर्च किए गए, जबकि कलेक्शन चौबीस हज़ार पाँच सौ छियानवे करोड़ रुपए हुआ था। यानी कुल कलेक्शन की करीब उनसठ फीसदी राशि खर्च की गई। देश के अन्य तेईस राज्यों में छियालीस हज़ार सात सौ इकहत्तर करोड़ रुपए खर्च किए गए। झारखंड में पाँच हज़ार आठ सौ पचहत्तर दशमलव सात करोड़, राजस्थान में चार हज़ार उन्नीस दशमलव आठ करोड़, तेलंगाना में तीन हज़ार एक सौ इकहत्तर दशमलव पाँच करोड़, मध्य प्रदेश में दो हज़ार छः सौ उनतीस दशमलव आठ करोड़, कर्नाटक में दो हज़ार चालीस दशमलव आठ करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। आइए जानते हैं DMF के बारे में। DMF एक गैर लाभकारी ट्रस्ट है, यानी नॉन प्रॉफिट ट्रस्ट है। इसका मकसद उन लोगों और इलाकों के हित और लाभ के लिए काम करना है जहां खनन कार्यों की वजह से जनजीवन पर प्रभाव पड़ता है। गौरतलब है कि PMKKKY यानी प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना के तहत 23 राज्यों के 644 जिलों में DMF का गठन किया गया है। प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना की गाइडलाइंस के अनुसार कम से कम 60 फीसदी फंड हाई प्रायोरिटी एरिया में खर्च करना है। हाई प्रायोरिटी एरिया में पेयजल, पर्यावरण संरक्षण, प्रदूषण नियंत्रण के उपाय, स्किल डेवलपमेंट, महिलाओं, बच्चों, वृद्धों और विकलांगों के कल्याण शामिल हैं। छत्तीसगढ़ में इसमें छः हज़ार तीन सौ उनहत्तर।
दशमलव अट्ठारह करोड़ खर्च हुए। वहीं 40 फीसदी यानी 40 परसेंट फंड का इस्तेमाल फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, सिंचाई, एनर्जी और वाटरशेड डेवलपमेंट, पर्यावरण आदि पर करना है। इस पर करीब दो हज़ार नौ सौ पैंसठ करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। DMF फंड से छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा शिक्षा और कृषि पर खर्च किए गए हैं। इस टेबल या तालिका में आप इससे संबंधित डेटा देख सकते हैं। धन्यवाद।